नाजी नादाब पुन्च लाइव की नियूज का हुआ असर कल आपने पुन्च लाइव पर देखा ही होगा कि बहुत से ट्रक ड्राइवर्स जम्मो पुन्च हाइवे बंद होने की वज़ा से परेशान थे जिसके बाद पुन्च लाइव की टीम बीजी पुन्ची और वहाँ फसे हुए ट्रक ड्राइवर्स से बात की तो उन्होंने कहा कि हमें बहुत सी मुश्किनों का सामना करना पर रहा है और उन्होंने एड्मिनिस्ट्रेशन से ये अपील की थी कि इस रोड को जल से जल खोला जाए तांकि वो अपने ट्रक अनलोड करवाकर अपने गर को वापस जा सकें जिसके बाद पुँच लाइव पर इस न्यूज को टेली कास्ट किया गया और उसके बाद एड्मिनिस्ट्रेशन फोरण हरकत में आते हुए इस रोड को ओपन करने का ओडर करती है और आज ट्रक ड्राइवर्ज और बाकी अवाम भी पुच लाइव और अड्मिनिस्ट्रेशन का शुक्रिया अदा कर रही है और आपकी जानकरी के लिए बता दें कि इस रोड को इसलिए बंद रखा हुआ था क्यूंकि इस रोड पर बाटा डुटियां के जंगलों में एंटी मिलिटेंसी ओपरेशन चल रहा था और आज इस रोड को तकरीबन 17 दिन के बाद आम पबलिक के लिए खोल दिया गया है अया है कर दो कर दो कर दो कर कर दो कि न्टार कर दो झाल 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 झाल